आपके टेस्टिस का साइज छोटा हो गया है या फिर छोटा होता जा रहा है तो ये एक बीमारी हो सकती है जिसे टेस्टिकुलर एट्रॉफी कहते हैं Dear friends, ये बीमारी आपके एक टेस्टिस में डव़लप हो सकती है या फिर दोनों में एक साथ डवलप हो सकती है जिनको भी ये बीमारी डवलप होती है तो पुछ इसके साथ-साथ लक्षर और भी देखने को मिलने लगते हैं जिनमें आपके टेस्टिस का साइस तो छोटा होगा ही, साथ ही साथ उसमें softness डबलप हो जाएगी, वैसे टेस्टिस hardness रहती है, टेस्टिस को इतनी easily नहीं दबाया जा सकता है, लेकिन अगर आप टच करेंगी ये दिक्कत रहेगी, तो softness थोड़ी सी डबलप हो जाएगी, आ या फिर उसकी thinning देखने को मिल सकती है, आपके पार्टनर के साथ रहने की इच्छा में कमी हो सकती है, आप में impotency या फिर नपुन सकता डबलप हो सकती है, आपको आपका अपने scrotum को टच करेंगे, तो उसमें coldness सा डबलप रहेगा, temperature उसका down रहेगा, ठंडा देखने को मिलेगा, कभी कभी ऐसा रहता है कि ये बिल्कुल से छूते नहीं बनता, over sensitive हो जाते हैं, कभी कभी mild सा pain भी देखने को मिलता है, हम इसी बारे में चर्चा करेंगे कि टेस्टिकुलर एट्रॉफिक क्यों डवलप हो रही है, क्या इसके कारण है कि किस वज़ा से ये डवलप बता रहा हूँ, उन्हीं यूज़ करता हूँ, डियर फ्रेंड्स मैं हूँ डॉक्टर एसके पांडे, बहुत बहुत स्वागत है मेरी यूट्यूब चैनल पर आपका, बीमारी के होने की यदि हम कारणों की बात करते हैं, तो पहला करण यहीं निकल के आता है, यदि हमारा हर्मोनल इंबैलेंस हो रहा है, यदि बाडी में हर्मोन से इंबैलेंस हो रहे हैं, तो यह दिक्कत देखने को मिल सकती है, या फिर आप इस्ट्रोजन और टेस्ट्रोजन को सप्लीमेंट कर रहे हैं, बाहर से उसके टैबलेट्स ले रहे हैं, तो यह दिक्कत डवलप हो सकत हो सकती है यदि आपके टेस्टिस में इंफिक्शन हो रहा है या फिर इंफ्लमेशन हो रहा है जिसे और्काइटिस बोलते हैं या फिर आपके पिशाब में इंफिक्शन हो रहा है वो भी बार-बार इंफिक्शन हो रहा है पूरे तरीके से ठीक नहीं हो पा कर रहा है या आप्स वज़ाद की तेस्टिप्रोंट है या लटकाने करने होते हैं वह आपस जा रहे हैं इससे अप्शान सब्सक्रीश करती हैं यह सब्सक्राइब करती हैं जिससे वेका सील नियुक्र दिखकत देखने को मिल सकती है यदि आप बहुत ज़्यादा अलकोहल का सेवन करते हैं एकसिस्यु अलकोहल लेते हैं यादि आपकी उमर ज़्यादा है या फिर डे बाइ डे इंक्रीज कर रहे हैं उमर बढ़ रही है, एडवानसेज में हो रहे हैं तो आपको यह दिक्कट डवलप हो सकती है, यदि हम इस बीमारी को ठीक करने की बात करें, तो कुछ मैं आपसे दवाईयां बता रहा हूँ, इन में फर्स्ट मेडसिन का नाम आता है कैपसिकम, यदि आपके टेस्टिस का साइज छोटा हो रहा है, बहुत टेस्टिस आपके सि समय के साथ डवलप हो रही है, तो आप ये मेडसिन यूज कर सकते हैं, इस मेडसिन की थर्टी पोटेंसी की चार-चार बुदे सुबर दोपह, शाम तीन बारा आप लीजिए, इफेक्टी और जल्दी रिजल्ट पाएंगे, नेक्स मेडसिन का नाम आता है, रोडोडेंडर जादा हो रही है, तो आप रोडोडेंडरॉन यूज कर सकते हैं, इस मेडसिन की थर्टी पोटेंसी की चार-चार बुदे सुबर दोपह, शाम आप तीन बार यूज करिए, लेने का तरीका ये होगा, जैसा मैं सारी दवायों में बताता हूँ, कि एक चमच पानी में इसकी चार बुदे डालिए और जीप पे डालिए, लास मेडसिन का नाम आता है एवीना सटाइवा, डियर फ्रेंट्स, ऐसे पेशिन जिनको टेस्टीकुलर एट्रॉफी है, साथ में सिग्निफिकन्ट इंपोटेंसी है, नपुन सकता डवलप हो गई है, साथी साथ ऐसे पेशिन अवेना सटाइवा मेडसिन यूज़ कर सकते हैं, इस मेडसिन का मदर टिंचर आपको यूज़ करना है, इसकी दस-दस बुदे सुबर दोपर शाम तीन बार आप यूज़ करिए, लेने का तरीका ये होगा कि इसको चौथाई कप पानी लेजिए, उसमें इसकी दस बुदे डालिए और पी लीजिए, आप कुछी दिरों में देखेंगे कि आपकी समस्या देरे-देरे करके ठीक हो जाएगी और आप हैप्पी हो जाएगे, यदे आप मुझे जुड़ना चाहते हैं, या फिर ऑनलाइन कंसल्टेशन चाहते हैं, तो दिएगे नंबर पर कंसल्ट कर स सकते हैं, फिर आप मेरी क्लीनिक पे भी आ सकते हैं, थेंक्यू, थेंक्स फो ओचिंग,